बॉर्णिंग बच्चों, मैं डॉक्टर नितिका सिंग, आपको बॉटनी का पेपर फर्स्ट पढ़ा रही हूँ, जिसकी यूनिट वन हम पढ़ चुके हैं, यूनिट वन में हमने बैक्टीरिया, वायरस और साइनो बैक्टीरिया पढ़ा था, यूनिट से हम शेवाल या एल प्रारम करने जा रहे हैं, अगर हम सालिविस की बात करें, तो यूनिट फर्स्ट में हम पढ़ चुके हैं, विशानू और साथ में साइनो बैक्टीरिया और बैक्टीरिया, शेवाल जो हम शुरू करें यूनिट सेकेंड में, इसमें हम पढ़ेंगे शेवालों के सामान्य लक्षन या जनरल करेक्टर्स, देन उसका क्लासिफिकेशन या वर्गी करन, उसकी एकनामिक इंपोर्टेंस, ये तो हम कॉमन पढ़ेंगे, उसके बात में हम कुछ जो शेवालों के जीनस हैं, उनका लाइफ सैकल पढ़ेंगे, जो की क्लोरोफाइसी वर्ग के होंगे वो ह ये सब हमने पढ़ने जा रहे हैं, यूनिट सेकिंड में, इंगलिश में भी वह रहे का जनरल करेक्टर्स, क्लासिफिकेशन अन एकनामिक इंपोर्टेंस, ये देन इंपोर्टेंट फीचर्स ऑफ लाइफ साइकल, लाइफ हिस्ट्री ऑफ क्लोरोफाइसी, वालवाक, ब्राइफॉफाइट में क्या अंतर है, या ब्राइफॉफाइट और टेइडोफाइट में क्या अंतर है, तो आपको पता होना चाहिए, यह सब बेजिक चीज़े हैं, जो बूलते हैं, बsaid बोटनी की ABCD यह आपको पता होनी चाहिए, तो अगर हम डिफ्रेंशेट करें कि शहवाल में ऐसे कौन-कौन से विशेश लक्षन है, जो कि इसको अन्य जो और्गिनिजम है, उनसे अलग करता है, तो वो हम पढ़ेंगे, तो यह दस पॉइंट्स है, जो शहवालों के कुछ विशेश लक्षन है, विशेश लक्षन को हम इंगलिश में बोलते हैं, salient features, बहु जल में पाया जाते हैं, चाहेद वो सवच्च जल में मिले, चाहे वो लवनी जल में मिले, चाहे हो मौस्च亘 में मिले, घिली दिवारों पर मिले, लेकिन वे जमही पाया जाएंगे, जहाँ पर जल पाया जाएगा, कुछ exceptions भी होते हैं, आगे हम पढ़ेंगे कौन-कौन-स लेकिन अधिकांश तया समान नित्याश वाल जलिये होते हैं। इन में chlorophyll वर्णक पाया जाता है और इसके साथ में हम क्या परका सकते हैं। यह अपना भोजन स्वयम बनाते हैं, photosynthesis करते हैं और autotrophic होते हैं। इसके chlorophyll की वज़ते से आप स्वापोशी होते हैं, प्रकास translation करते हैं और अपना भोजन स्वयम बनाते हैं। यह हो गया second, chlorophyll containing, तीसरा है thaloid body, क्योंकि अगर आपने syllabus का नाम देखा है तो हम देख रहे हैं। अगर लिखा है, diversity of microbes and crypto games आगर लिखा है थेलोफाइटा। मैंने अपने lecture 1 में आपको बताया था कि थेलोफाइटा क्या होता है और crypto games क्या होते हैं। crypto games में हमने थेलोफाइटा पढ़ा था, ब्रायोफाइटा पढ़ा था और टैडोफाइटा पढ़ा था। यहां पर हम पेपर फस्त में पढ़ा रहे हैं वह थेलोफाइटा पढ़ा थेलोफाइटा मतलब ऐसे पादप जिनका शरीर है वह जड़ तना तथा पत्ती में लीफ स्टैम और रूट में विभेधित नहीं होता उसे हम कहते हैं थेलोफाइटा तो जिन थेलोफाइटा का मतलब है कि इनका पादप शरीर जड़ तना और पत्ती में विभेधित नहीं होता तो यह सब सिंपल है थेलोफाइटा थेलोफाइटा में क्या क्या आते हैं एल्गी और फंजाय मैं बता चुकी हूँ आपको अल्रेडी तो अभी जो हम पढ़ने होती हैं SOUND róż scorpion में और यह आता हुँ यह उन पहुप आज गडेभे शूलोज इसकी जो कोशी का विद्धी है वहे यह सींटीज की बनी होटी में स्टोर्जी अन चार्ण स्टार्च शार्च होता है दे कैंन भी calculate । कि एक कोशिकिय से बहुत कोशिकिय हो सकती हैं इसके उपर एक बंद्य कोशिकाओं की परत नहीं पाए जाती जब अगरम प्रयोफाइटा पड़ेंगे तो वहां पढ़ चुके होंगे अल्रेडी तो आप देखते हैं उसमें गृवा कोशिका गृवा नाल कोशिका जो उपर एक बंद्य कोशिकाओं की परत पहे जाती जिसको हम वेंटर साइल्स और गृवा नेक नेक सेल्स कहते हैं देन इस्टिंग्स ऑल्टरनेशन ऑफ जन्रेशन यहां पर पर्स्ट पीडिय का अंतरण पाय जाता है पीडिय का अंतरण का मतलब क्या होता है कि इसमें अभी आपको इतना याद रखना है कि इसमें इस पस्ट पीडिय का अंतरण पाया जाता है युगमक बनते हैं युगमकों के सलेयन से युगमे नज या फिस जाइगॉड बनता है जो की डिपलॉइड या द्वी गॉनित होता है और जाइगॉड से वापस फिर उसमें मियो इलक्षन में हम जो जो पॉइंट कवर करने वाले हैं वो है पहला हैबिटेट दूसरा हैबिटेट का मदलब आप सबच चुक्य होंगे होता है आवास कहां पाया जाता है दूसरा है थैलस ओर्गनाइजेशन तीसरा है सेल स्ट्रक्चर चौता है रिप्रड़क्शन या जन अगर आपने ये अच्छे से पढ़ लिया तो आप शेवालों से परचित हो पाएंगे और आगे जो आप विबनेप्रकार की शेवाले पढ़ने वाले हैं एक्जाम्पल के रूप में वो आप आसानी से याद कर पाएंगे क्योंकि अगर आपको अंदर ही नहीं पता है कि श चार्टिंग में डंक से पढ़ लिया तो आगे आपको पढ़ना आसान रहेगा आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं वह है है आपिटेट या आवास शेवालों का आवास कि होता है मैं आपको अल्रडी बता चुक्कियों कि शेवाल समाने तया जली आवास में पाए जाते हैं अ पहला है अगर्णा पेला है एक्विटिक या जली आवास दूसरा है और तीसरा है असामाने आवास मतलब इसमें आपको कुछ नॉमल से हड के कुछ इनका आवास रहेगा अन पहली बात अगर आपने एकोलोजिक पढ़िए आप अल्सितिक पढ़िए तो आवास का मतलब अ पर algae में तो algae कोई घर नहीं होता, तो यहां पर habitat का मतलब है कि जहां उस particular organism के पाई जाने की संभावना अधिकांश तियार रहती है, उसको हम habitat कहते हैं, जहां पर उसके पाई जाने की संभावना अधिकांश तियार रहती है, उस particular area को habitat कहते हैं, तो यहां पर habitat आपको मैंने clear क से लगड़ा है कargेREY जल में मिलेंगी तो जल में पाई जाने वाली याल्गी फिस दू KDY होसकती है पहली होती है स्फ्रेश व Western वाटर स्वच्छ जल में या मीठे पाणी में नहीं है स्वच्छी चला लेकिन वह रणिंग है तो वहां जो पाई जाती है उसे हम खहते हैं रणिंग वाटर अल्गी उसके एक्जामपल है उडोगोनियमें कहरा मैंने बहुत एक एक दो दो सिंपल एक्जामपल दिये हैं आपके वाल एक याद कर लीजिए काफी है व्याद हो जाएगा तो यह है ओडोगोनियमें कहरा दूसरा है स्टेगनेन वाटर या स्थिर जल में हम पढ़ेंगे जो एक्जामपल से हैं वो हैं वाल वॉक्स और क्ले माइडो मोनास तो अन्हां अंतर क्या है बिटा है कि स्थिर जल जो होता है इसका पानी प्रवाइद होती है कि वह आधार से जोड़ी होती है वरना वह पानी के साथ बैढ़ जाएगी सिंपल है एक सिंपल सा लॉजिक है कि यदि वह पानी रॉनिंग है और वह शेवाल उसमें तैर रही है तो वह बहगे निकल जाएगी लेकिन जो अगर वह नीचे कहीं आधार पर चिपकी यह अगर उसमें बाई जाती है एक्टोकार positive प्लेवक पड्ना बहुति वाडस पड़ रहाख ईशyi चोडंबाक्टि रहे थे पहले मैंने आपको बताया था कि वाट्रे सासा हर भी यह बहुत सारे नाम में क्या क्या इसा आपस में संब्धत है तो यूट्रॉफिकेशन जिसको हम कहते हैं एक है फाइटो प्लैंक्टोन या पादपलवक और एक है वाटर ब्लूम इनका आपस में संब्धत है देखो बीटा होता क्या है कि शेवाल जब अच्छे दिक व्रद् अच्छिम हो गया उसके अलाव़ एक कोश्य के शेवाल यह सब बहुत अतिदिक रुद्धि करके एक मूटी परत बनाते है इसको प्लैंक्टॉन कहते है फाइटो प्लैंक्टॉन मतलब प्लैंक्टॉन का जो पादप वाला भाग होता है जो प्रकास अंसलेशन करता है उसे यह भाइटो प्लैंकटॉन कहते हैं। फाइटो प्लैंकटॉन अकर समान्य हो जिसे वह सागर में होता है, तो वह बल्कि बेनेफीशिल होता है। क्यों हो। क्योंकि इतना सारा उत्पतिक हो भी शेवाल की, जितनी ज़या बढ़ेगी उतना अधिक प्रकासुन्सलेशन होगा जितना अधिक प्रकास अंसलेशन होगा, उतना एनर्जी का यूटिलाइजेशन होगा, जो समुद्री जीवन को खात खाद्यान प्रदान होगा, तब तक तो ठीक है, लेकिन जब ये फाइटो प्लैंक्टोन अचानक से यूट्रॉफिफिकेशन में कैसे कनवर्ट हो जाता है लेकिन अब क्या हो गया है, सामान छोटे से तालाव में हैं, जहां पर हमारा डॉमेस्टिक वाटर, बरतन दोया हुआ पानी या जो भी हम कपड़ेद होते हैं, वो सब फॉल्टेड वाटर है, यह से वेज जो हम बोलते हैं, वो सब पानी जारे कहां मिलता है, जलाशय में, जलाशहहहं में मिलता है तो जो यह शेवाल है जो वहां grow कर रही है तो इनको nutrients मिल जाते हैं वहां पर खाद मिल जाती है और यह पहुत plankton है। बहुत अत्यदिक रदी कर लेता है जितनी रदी इसको प्योग करते हैं और दिरे दिरे जलाशे में अक्सिजन की कमी हो जाती है और इसकी कारण क्या होता है जो भी वहां पे जले जीव जनत हुए उनकी डेथ हो जाती है और उस पानी में से बद्वू आती है तो समझ रहे हैं फाइटो फ्लैंक्टॉन किस प्रकार से वाटर पॉल जो मैं बोल रहे थी उसको हम अल्गी में भी पढ़ेंगे वहां आपने डिटेल ने पढ़ा था यहां उसको क्लासिफिकेशन में पढ़ेंगे तो यहां पर है कि कुछ ऐसे फ्रेश वाटर प्लैंक्टॉन मतलब स्वच्छ जल में पाय जाने वाली शेवाल जो की प्लैंक् प्लस तो यह कुछ एक्जामपल है फाइटो प्लैंक्टॉन बनाने वाली शेवालों के यह मैंने एक महा सागर में उपस्तित जो पर टॉप यूद लिया गया है किसी सागर में उपस्तित फाइटो प्लैंक्टॉन का आप देख रहे हैं पानी के अंदर पूरा ग्रीन इसको होती है सुखी भूमी में नहीं पाई जाती जिसे जो शेवाल इसमें भी क्या होती है इसलिए में कुछ सर्फिस के उपर मतलब रदा के उपर पाई जाती है जिसको हम सेपोफाइट्स कहते हैं क्या बोलते हैं सेफोफाइट्स सेफोफाइट्स क्यों धारन है and Frichella इसी प्रकार से को शखेवाल अंडर सर्फेस पाई जाती है मतलब सर्फेस के नीचे पाय जाती है जिसको अम क्रिप्टो है क्रिप्टो में आपको शुआ जबा चुक्यों को मतलब होता है hidden चिपा हुआ चिपा हुआ मतलब भूमी के नीचे तो इसका उधारण होता है जो blue green algae या फिर नील हर्देश शेवाल है नौस्ट्रॉक जथा है ना बिना यह भूमी के नीचे पाई जाती है दिखे दोना मंतर समझ गया आप टेरिस्ट्रियल स्थल पे पाई जाने वाली दो इसी शेवाल जो की बहुत ही अलग आवास में पाई जाती है अब जैसे मैं आप उसको याद करने का तरीका बताते हूं अगर आप से पूछा जाए कि आपके लिए अन्यूजवल आवास कौन सा है तो आप कहेंगे यहां तो जहां पर बहुत अधिक घर्मी हो गई तो वहा पर हम कह सकते हैं कि इसी प्रकार से हम बोलेंगे अन्यूजवल जो आपकी नॉमल आप है रहे हैं तो सबसे पहले हम क्या देखते हैं यह बहुत अधिक ठंड में पाई जाने वाली शेवाल जिसको हम कहते हैं क्रायोफाइट्स क्रायो का मतलब होता है स्नो में या बर्फ मे जाने वाली शेवाल थर्मोफाइट्स घर्मा मीटव में दिखते हैं धर्म का मतलब होता है स्नो में धायोपाइट्स को मतलब ह Beij में को अधिक जिले होती है वहां पाई जाती है तो हेलोफाइट मतलब खारे पानी के जिलों में पाई जाने वाली श्यावाल एपि मदलब किसी पौर पाय जयने वाल, एपि जॉइक जॉइक कर अपता है जॉलोजी से है तो किसी exegrim untuk जन्तु के उपर पाये जाने जाने बंदफो, लिफोस्पीर है आप चाने तो नगड है, नगड़र चान अगर 5000 दिरन चन्तु प्रवा़ उसेत आप मावियर कि बें परना छे, सेवाल तो यह सबी नौ प्रकार हम शौट में सिफ एक एक उधारण द्वारा समझेंगे क्रायोफाइट मैंने बताया था बर्फ पर या स्नो पर बाई जाती है उधारण है रेट स्नो अगर बर्फ का रंग लाल है तो वहां पर कौन से यह बेटा एक करण होता है क्लेमाइडो मोनास यलो स्टोन एंसिस ब्लेक स्नो का मतलब होता है स्कॉटियला निवैलिस तो यह एक्जामपल आपको यहायत करना है रेट स्नो ग्रीन स्नो और ब्लेक स्नो इसके बाद हम पढ़ेंगे थर्मोफाइट जो की गर्म जगह पर पाय जाती है समानित छुटियलो में पाय जाती है सिन्ने कोकस इलांगेटेस यह भी होड वाटर स्प्रिंग में मिलती है next हेलोफाइट जो कि खारे पानी की जीलों में पाय जाती है इसका ओधारण है क्लेमाइडो मोनास एहरन बर जाई यह इसका उधारण है मैं आपको जो बोल रही हूं यहां पर स्पैलिंग मैं एंग्लिश में दे रखी लेकिन मैं हिंदी में ही बोल रही हूं तो आप हिंदी में राइड डाउन कर लेंगे और भी कुल करेक्ट लिखेंगे इन किकले माई डो मोर्नास है रेंड बर जाएं देन है एपिफाइट जो हम कहते है कि पाधे के उपर सत्हापर पर जाती है तो होता क्या है कि कुछ छोटी-छोटी शहवाले बड़ी शहवालों पे अत्वा ब्रायोफाइट्स और एंजियो स्पर्म की सता पर पाई जाती है जिसका उधारण है जैसे बल्बो की इडिया उटो गोनिया में छोटी शेवाले हैं ये बड़ी शेवालों पर जैसे क्लेडोफोरा और वाउचेरिया के उपर पाई जाती है ये होती है एपिफाइट जो कि किसी जनतू के उपर पाई जाती है उनको कहते हैं एलगा, एल्गी which grow on animals एकिसामपल है टलेडोफोरा क्रिस्पेटा इस कहा उपती है गौंगों पर है स्थनेल के उपर उपती है इसको कहते हैं टलेडोफोरा क्रिस्पेटा इसके अतिरिक्त species of stygioclonium कहा मिलती है gills of fishes पर मिलती है जो मशलियों के gills पर मिलती है species of stygioclonium is found on gills of fishes यह दो एक्जामपल अगर दो आपको याद हो नहीं पारें तो कोई भी एक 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 जामपल आप याद कर लेंगे Claydofora crispeta यहापर stygioclonium gills of fishes endozoic देखिए वो था सता पर जनतू के अंदर नहीं मिल रही थी यहाँ पर क्या हो रहा है ये श्यमाले किसी जनतू के अंदर मिल रही है जैसे एक zooclorella उसका नाम ही zooclorella के आगे मतलब ये zooclorella मतलब आते ही कोई जनतू आजाता है जो blue-green algae है उसलेटर हो रही है कि कुछ जाती है एनिमल्स जो vertebrates होते हैं उनके respiratory या digestive tract में पाय जाती है जो शवशन नाल या अहार नाल होती है उसके अंदर यह पाय जाती है यह कुछ जाती है यह बात हो यह एंडोजोई की लीथोफाइटिक लीथोफाइटिक मतलब यह जो नमी युक चटाने या पत्थर पर या दिवारों पर पाय जाती है इसको कहते है लीथोफाइटिक जैसे साइटो नीमा नामक एक शेवाल है साइटो नीमा जो की बरसात के मौसम में अधिकांश्ता गिली दिवारों पर उख जाती है इसी प्रकार से नौस्टॉक रिविल इस शेवाले हम जानते हैं कि सबसे एक इंपोर्टेंट साहजीवन है शेवाल और फंजाई का कवक तथा शेवाल का वो है लाइकेन लाइकेन में हम जानते हैं कि शेवाल क्या करती है प्रकार संसलेशन करती है और कवक क्या करती है कटकवक और एब्सॉप्शन या अफ्श उसके अंदर पाए जाती है और कुछ साइकस की कोरिलोइड जडों में भी पाए जाती है आप यह सब पढ़ने जा रहे हैं आगे तो एंतोसरोस सा विसी साल पढ़ लेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि यह एंतोसरोस के अंदर भी नॉस्ट्रो कोरेना बिनना नामक ब्लू कुछ बहुत रेरली ऐसे शेवाल होती है जो की पेरासाइट या पर पोश्ची होती है यह किसी और पे निल पर रहती है उसका मुक्योदारन है सिफेल्यूरॉस वाईरी सेंस सिफेल्यूरॉस वाईरी सेंस वापिस रिपीट करते हूं सिफेल्यूरॉस वाईरी सेंस यह टी एंड कॉफी चाहिए तता कॉफी में रेड रस्ट रोग उत्पन करती है मतलब एक रोगाणू शेवाल यह बहुत इंपोर्टेंट है कॉंपेटिशन पॉइंट पॉइंट इस पर कोशिन बनता है कि इसी कौन सी शेवाल है जो की रोग उत्पन करती है या फिर जो पर कोशी होती है या रोग कारी होती है कौन सी होती है सिफेल्यूरॉस वायरी सायंस जोगी टी एंड कॉफी पे रेड रस्ट लाल रस्ट रोग उत्पन करती है इस प्रकार से जो आज हमने एक सिफ एक general characters पढ़ाया शेवाल का जो की है आवास आप देख रहे हैं हमने general characters पढ़ने start किये हैं पहला पढ़ दिया है हमने habitat next lecture में हम पढ़ेंगे थैलस organization of algae शेवाल में थैलस organization किस प्रकार का होता है वो हम पढ़ेंगे और आपको कुछ-कुछ शेवालों के नाम व्याद ह देर देर आप उनको पैचानना भी प्यारम केजिए क्योंकि practical में आप देखेंगे जो यह पहली शेवाल देख रही है वो है वालवक्स जो हम देख रहे हैं फर्स जो शेवाल है यह है वालवक्स यह वाली जो शेवाल है यह है claim idomona और यह शेवाल है कारा यह सब green algae में आत कि आप ध्यान से पढ़िए आप बहुत सरलता से मैं आपको पढ़ाऊंगी और आप समझ पाएंगे असानी से एक टिपिकल से टॉपिक को धन्यवाद